नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। और Avani Exam Adda की टीम आपके लिए लगातार मेहनत कर रही है और आपको एक बार फिर सामान्य जानकारी से रिलेटेड 50 क्वेश्चन का सेट हम लेकर आए हैं, जो कि प्रीवियस ईयर्स की एग्जाम्स में ये पूछे गए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट ये आपके लिए होने वाले हैं। तो आइए गाइस शुरू करते हैं ये 50 क्वेश्चन का सेट और देखते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ये लगने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन गाइस आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तो इसमें देखिए कि पृथ्वी के वायुमंडल में, पृथ्वी के वायुमंडल में निम्नलिखित में से किसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ कमी आ जाती है? तो ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ कमी आ जाती है। तो आपका सबसे पहले जो आप देखते टिक मारने की कोशिश करोगे तापमान, जो कि कतई नहीं है, क्योंकि तापमान है जो 165 मीटर एक सेंटीग्रेड घटता है ऊंचाई पर, लेकिन जो प्रेशर होता है, दाब होता है, वायु दाब होता है, वो बहुत तेजी से घटता है ऊपर जैसे बढ़ते हैं आप। तो इस तरीके से आपका इसमें पहला आंसर हो जाएगा दाब या वायु दाब भी यहाँ पे हो सकता है। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी तटरेखा है जो गुजरात की है, जो आपने सही सोचा है वो बिल्कुल करेक्ट है, जिसकी लंबाई है 1600 किलोमीटर। या आप ये भी ध्यान रखें 1600 किलोमीटर उसकी लंबाई है। और भारत की स्थल सीमा जिसकी लंबाई है 15,200 किलोमीटर, 15,200 किलोमीटर भारत की स्थल सीमा की लंबाई है। और अगर आप समुद्र तट से लगी हुई मुख्य भूमि की अगर सीमा की देखोगे, जलीय सीमा की अगर देखते हो तो 6100 किलोमीटर होती है। और अगर मुख्य भूमि से समुद्र तट की लंबाई देखते हो तो 7516.6 किलोमीटर होती है। वो अंडमान निकोबार के और लक्षद्वीप समूह है, उन सबको मिला के होती है गाइस। तो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए आप कि भारत सरकार के फसल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन वाणिज्य फसलों का समूह आता है? तो इसमें आता है आपका कपास, जूट और गन्ना। इन्हीं वाणिज्य फसलों को लिया जाता है फसल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर चार कि भारत के संविधान के अंतर्गत प्रभु प्रमुख संप्रभु कौन होता है? तो भारत की जनता होती है, वो प्रमुख संप्रभु होती है। अल्टीमेट सॉवरेन होता है जो इंडियन पीपल होते हैं वो होते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 105, निम्न में से किसका संबंध भौतिक पर्यावरण से है? तो भौतिक पर्यावरण से संबंध नहीं है, है तो स्थलमंडल, वायुमंडल, जलमंडल ये सारे भौतिक पर्यावरण के हैं, लेकिन जो गोलार्ध है, हेमिस्फेयर है, उसका संबंध भौतिक पर्यावरण से नहीं है गाइस। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ठोस में तरल के विलयन का उदाहरण क्या है? तो ये होता है ठोस में तरल के विलयन का उदाहरण जेली होता है गाइस। तो जेली इसका आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित में से किसका सही मेल नहीं किया गया है, ये आप देख रहे हैं। तो सही मेल किसका नहीं किया गया है वो देख रहे हैं आप। तो देखिए लोह अयस्क है वो कुद्रेमुख में इसकी लोहे की खानें होती हैं तो वहाँ से लोहा निकलता है, ये करेक्ट है। खेतड़ी से तांबा निकलता है, ये भी करेक्ट है। सिंगरैनी से कोयला निकलता है, ये भी करेक्ट है। तो मैग्नीज कोरापुट जो दिया हुआ है, कोरापुट एक जगह का नाम है, आई थिंक उड़ीसा में है, तो मैग्नीज का ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट नहीं है। अगला आप देख रहे हैं कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक थे, आपको पता है शहनाई वादक हैं उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। नेक्स्ट, बाहर नौ नंबर का नाइन, पौधे में तरल के रूप में पानी की कमी को क्या कहते हैं? जब पौधे में तरल के रूप में जो पानी की कमी आती है उसको कहते हैं गटेशन। गटेशन इंग्लिश में होता है, हिंदी में चित्ती फाड़ना और भी कुछ नाम आ सकता है, लेकिन आप गटेशन याद रखें। और वाष्पोत्सर्जन आपको पता है जो जल वाष्प बन के उड़ जाता है उसको वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। तो गटेशन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दसवां नंबर का आप देख रहे हैं, कौन सी मेमोरी स्थायी और स्थिर दोनों होती है? तो स्थायी और स्थिर दोनों रोम होती है और अस्थायी होती है जो रैम होती है, ये ध्यान रखें आप, ठीक है। अगला इलेवन नंबर का क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि मोदी सरकार ने केंद्र में निम्नलिखित में से किस योजना के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया है? तो नीति आयोग का गठन योजना आयोग के स्थान पर किया है और योजना आयोग आपको पता है 15 मार्च 1950 को इसका गठन हुआ था। तो अब नीति आयोग का गठन कब हुआ है? तो नीति आयोग का गठन गाइज 1 जनवरी 2015 के दिन ये आपका हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे आप, ये दोस्तों हम यहाँ पर प्रीवियस ईयर का पेपर है वो सॉल्व कर रहे हैं और प्रीवियस ईयर के पेपर से जो क्वेश्चन आते हैं तो वो आपकी एग्जाम में आर्मी से रिलेटेड और जो 41 FAD है और IMA Dehradun वाली एग्जाम होने वाली है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे देख रहे हैं आपकी, भारत में गरीबी का मापन निम्नलिखित में से किस मानदंड द्वारा किया जाता है? तो आप जब ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन देखो कि आवास में कमरों की संख्या नहीं, इससे कोई गरीबी नहीं नापी जाती। परिवार का शैक्षिक स्तर इसमें भी नहीं, परिवार सदस्यों की संख्या नहीं। तो कैलोरी का होता है सिस्टम, जो कैलोरी हमारी एक जो पर डे की कैलोरी होती है, तो मेरे ख्याल से आप अगर पढ़ेंगे बुक्स में तो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए 2400 कैलोरी होती है और शहरी क्षेत्र के पुरुषों के लिए 2100 कैलोरी, व्यक्तियों के लिए 2100 कैलोरी की जरूरत होती है। अगर इतनी वो नहीं ले पा रहा है तो समझ जाइए कि आप वो गरीबी रेखा के नीचे माना जाएगा। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे अपनी पे देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह कि भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो अटॉर्नी जनरल किसको कहते हैं? महान्यायवादी होता है उसके द्वारा। और नियुक्तियां मोस्टली किसके द्वारा की जाती है? जब याद ना हो तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। वैसे तो याद ही रखना है आपको, मोस्टली भारत का राष्ट्रपति होता है, अदरवाइज आप इधर उधर भटकना नहीं है, कोई कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आ जाए तो उसमें पढ़ के देना है, बाकी भारत का राष्ट्रपति होता है। अगला देखेंगे आप कि निम्नलिखित में से क्या विरंजक अभिकर्मक का काम नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये क्वेश्चन गाइस जो देख रहे हैं ना, ये थोड़ा डाउटफुल क्वेश्चन है, ठीक है। मैं इसका आंसर आपको नहीं बताना चाहता, लेकिन आप सोचेंगे कि क्यों नहीं बता रहे हैं। तो मैंने देखो इसका बहुत सर्च किया और सर्च करने के बाद भी मुझे कुछ नहीं मिला, ठीक है। फिर भी मैं इसमें अगर आप, मैं तो कहता हूँ कि आप इसको छोड़ देना, अगर नहीं भी छोड़ देना, अगर इस टाइप का आ जाता है और अगर आपको देना हो ऑप्शन तो सल्फर डाइऑक्साइड पे आप मारना, क्योंकि ये दो ऑप्शन तो बिल्कुल हैं, ठीक है। ये तो विरंजक का कार्य करते हैं, मतलब ब्लीचिंग एजेंट ये तो हैं, क्लोरीन और हाइड्रोपरॉक्साइड ये तो ब्लीच, ब्लीचिंग का एजेंट है ही, विरंजक अभिकर्मक है ही हैं, ठीक है। लेकिन जो नाइट्रस है वो भी है, मतलब हल्का फुल्का है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड है, क्योंकि नाइट्रस में थोड़ा सा मॉइस्चराइज जब मिला देते हैं ना तो वो भी ब्लीचिंग का कार्य करता है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड है ना उसमें मेरे को लग रहा है कि ये नहीं हो सकता, इसलिए है, तो मुझे एकदम करेक्ट नहीं है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड इसका आंसर होना चाहिए गाइस। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जो कि एक तरीके से कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम में किस तालिका में सभी खुली फाइलों की सूचना रहती है। तो सभी खुली फाइलों की सूचना रहती है वो ओपन फाइल टेबल होती है, उसमें गाइस रहती है। तो ये आपका एक कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। आप सोच रहे हो कि जीके और जीएस हमारे यहाँ आता है तो कंप्यूटर का क्या है, तो जीके का मतलब होता है जनरल नॉलेज, और उसका मतलब बिल्कुल नहीं होता है कि आपको ज्योग्राफी और हिस्ट्री, पॉलिटी और इन्हीं के क्वेश्चन पूछे जाएंगे या करंट अफेयर्स के। आपको जनरल नॉलेज में आपको किसी के भी टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं, कंप्यूटर वगैरह के भी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, हम सोलह इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारे क्वेश्चन का सेट का नंबर ये सोलह हम तरीके से कहेंगे, बाकी एक सौ सोलह ये पेपर के सीरियल नंबर का है, क्योंकि हम प्रीवियस ईयर का पेपर हम आपको करवा रहे हैं, तो आपको जनरल स्टडी का था, जनरल नॉलेज का जो क्वेश्चन था पेपर वही हम करवा रहे हैं। तो क्वेश्चन आप इसमें देख रहे हैं, अंत्योदय कार्यक्रम का लक्ष्य क्या है, तो what is the aim of Antyodaya programme is. तो इसका क्या होगा, एक तरीके से इसका होता है कि गरीबी को एक तरीके से गरीबों का उत्थान करना होता है, लेकिन इसमें देखें तो ऑप्शन डी इसमें करेक्ट बैठ रहा है, क्या कि इसमें कंफ्यूजिंग ऑप्शन दे रखे हैं सारे, गरीबों में भी सबसे गरीब लोगों की सहायता करना, तो एक तरीके से है नहीं, ये इसमें आंसर है गरीबों का उत्थान करना है। अब इसमें शहरी गरीबों का उन्मूलन लिख रखा है, ठीक है, तो इसका भी हम नहीं मान सकते, तो इसमें जो ऑप्शन के हिसाब से है वो डी ऑप्शन इसमें करेक्ट बैठने का वो है, ठीक है गाइस। तो अगला क्वेश्चन नंबर जो सत्रह है वो आपकी स्क्रीन पे ये है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने कमजोर वर्गों को बढ़िया भोजन रियायती दर पर उपलब्ध कराने के लिए अन्नपूर्णा रसोई योजना शुरू की गई है। तो ये जो राजस्थान के होंगे वो समझ गए होंगे कि राजस्थान से की गई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह आपकी स्क्रीन पर, वाणिज्य बैंकों के द्वारा उधार देने के लिए प्राथमिकता क्षेत्र किसका परिचायक है? तो प्राथमिकता क्षेत्र प्रायोरिटी सेक्टर्स जो है सबसे कि भाई इनको प्रायोरिटी पे आपको उधार देना है, ऋण देना है, तो वो हो जाएगा कृषि और लघु उद्योग, इनको देना ही है। अदरवाइज इनको नहीं देंगे तो ये क्षेत्र पिछड़ जाएंगे, कभी कर्जा नहीं चुका पाएंगे, इसलिए ये प्रायोरिटी सेक्टर में इसको रखा गया है आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट आप देख रहे हैं इसमें कि मीना माता घटना से कौन सा विषाक्त धातु जुड़ी हुई है, तो इससे मरकरी मतलब पारद, ये पारा, ठीक है, पारा इसको आप कह सकते हैं मरकरी, इंग्लिश में याद रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तो इसमें पारा आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का अगला क्वेश्चन बीस, निम्नलिखित में से किसे तालाब और कुओं में छोड़ना मच्छरों के नियंत्रण में सहायक होता है? तो ये गैम्बुसिया फिश होती है एक, उसको तालाब और कुओं में छोड़ देते हैं तो मच्छर कंट्रोल होते हैं, ऐसा सुन, ऐसा है क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक है। बीस क्वेश्चन पूरे हुए, अगले देखिए क्वेश्चन नंबर जो इक्कीस है वो आपके कभी नहीं आएगा, ये मैं दे रहा हूँ, दावे के साथ कह रहा हूँ। ये आ गया था दो हज़ार सत्रह का पेपर है, हालांकि एसएससी का ये तो उसमें आया है, तो आप क्या जाए पर लेकिन नहीं आना चाहिए क्योंकि आजकल हमारे इतने अच्छे रिलेशन चाइना के साथ हो नहीं रहे हैं। तो सन यात सेन किसके नेता थे? ये तो ये चाइना के नेता थे। अभी कौन सी पार्टी के थे? ये के एम के एम टी पार्टी थी उसके थे। अब के एम टी कैसे थे? ये हुआ क्योमिंटांग, क्योमिंतांग एक नाम है, Q U O Mintang, M I N T A N G, Kuomintang party थी। तो क्योमिंतांग हो गया के एम टी और ये पार्टी। तो ये एक जिस तरीके से हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हैं उस तरीके से सन यात सेन है जो चाइना के राष्ट्रपति, राष्ट्रपिता, सॉरी, राष्ट्रपिता, राष्ट्रपिता के नाम से तरीके से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज आप देख रहे हैं कि जीवोम क्या है, तो बायोम जीवोम क्या होता है, तो जीवोम और बायोम किसे कहते हैं? तो इसमें आपका ऑप्शन होगा, जूम ज़्यादा कर दिया है ये, जूम आउट कर लेते हैं, हाँ, तो इसमें आपका ऑप्शन जो है सी, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। एक complex of communities characterised by distinctive distinctive climate and vegetation, विशिष्ट जलवायु और वनस्पति वाले समुदायों का मिश्रण ही बायोम कहलाता है, जीवोम कहलाता है। तो इसका ये आंसर गाइज हो जाएगा। इतना जूम कर करके गाइज इसलिए पढ़ाना पड़ रहा है क्योंकि आप लोगों की शिकायत रहती है कि हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन शिकायत आपको हमसे नहीं, आपके नेटवर्क से होनी चाहिए। आपका नेट सही नहीं चलता है तो आप उसको क्या कीजिए, एडवांस सेटिंग में जा करके जब वीडियो देखते हैं उसके राइट हैंड साइड में अपर साइड पे आपको सेटिंग का ऑप्शन होता है, उसमें जब जाएंगे उसको क्लिक करेंगे तो नीचे उसमें एडवांस सेटिंग आती है, तो उसको आप सेटिंग को सात सौ बीस मिनिमम कीजिए तभी आपको बहुत अच्छी लगेंगी। तो देखिए क्वेश्चन, आंख, आंख के लेंस किसके पीछे होते हैं, ठीक है, तो आंख के जो लेंस हैं वो किसके पीछे होते हैं, तो इसमें क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, कोई रेटिना कर देगा, कोई क्या कर देगा, लेकिन मैं इसमें आंसर बता रहा हूँ आपको प्यूपिल, प्यूपिल उसको कहते हैं, पुतली होती है ना उसको, क्योंकि आंख के लेंस की बात कर रहा है कि लेंस किसके पीछे होते हैं, ठीक है, तो वो होते हैं प्यूपिल के पीछे, और आंख के लेंस के पीछे क्या होता है तो वो होता है रेटिना, ये ध्यान रखें आप। तो दोस्तों ये आपको क्लियर हो गया होगा रेटिना का और पुतलियों का क्या सीन है, ठीक है। तो आंख के लेंस के पीछे क्या होता है, तो वो होएगा रेटिना। ये आप ध्यान रखें, मैं बार बार रिवाइज कर रहा हूँ आपको इसको। और आंख के लेंस किसके पीछे होते हैं, वो आएगा प्यूपिल का, ठीक है, प्यूपिल का। अगला अगला क्वेश्चन है वो अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है, अर्थ, अर्थव्यवस्था का चैप्टर होता है उससे है कि निम्नलिखित में से किस आय को राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं किया जाता है। ठीक है, अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, लेकिन फिर भी इसका आंसर हम बताएंगे आपको कि शेयर ब्रोकर की कमीशन से जो आय आय होती है उसको नहीं शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं गाइस कि निम्नलिखित में से किस राज्य को मसाला का उद्यान कहा जाता है? तो मसाले कहाँ होते हैं? केरला में होते हैं सबसे ज्यादा, राइट। अगला क्वेश्चन 26, उन स्तंभकार भवनों को क्या कहा जाता है जिसमें बौद्ध भिक्षु पूजा करते हैं? तो बौद्ध भिक्षु जहां पूजा करते हैं उसको कहते हैं मठ, ठीक है गाइस। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि निम्नलिखित में से क्या अर्धचालक है, सेमीकंडक्टर। तो देखिए सिल्वर है ना, वो तो बहुत अच्छा सुचालक है, ठीक है, कॉपर है वो भी है, लेकिन जो ग्लास है वो चालक होता ही नहीं है, तो इसमें सिलिकॉन है वो अर्धचालक है, ठीक है, सेमीकंडक्टर आपका सिलिकॉन आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि चूना पानी में कार्बन डाइऑक्साइड के गुजरने पर दुग्धता किसके बनने से दिखाई देती है? दुग्धता जो दिख जाती है ना वो किसकी वजह से होती है? कैल्शियम कार्बोनेट होता है उसमें, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से उसमें दुग्धता दिखाई देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि विलासिता की वस्तुओं की मांग की लोच कितनी होती है? तो इसमें होती है इन्फिनिट होती है, असीमित होती है। तो ये क्वेश्चन शायद आपके आएगा भी नहीं, खैर, लेकिन अब पेपर में आया तो इसका आंसर तो बताना ही पड़ेगा। अगला क्वेश्चन फिर से कंप्यूटर के रिलेटेड है कि भूलों और बगों को ठीक करने में प्रोग्रामर की सहायता के लिए बनाए गए सिस्टम प्रोग्राम को क्या कहते हैं? तो इसको गाइज जो बग्स को, एरर को जब अगर ठीक किया जाता है ना, उसको कहते हैं डीबगर, डीबगर, ठीक है। तो ये एक साइंस का क्वेश्चन, वो कंप्यूटर का क्वेश्चन है भाई। अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों कहाँ से गुजरती हैं? तो ये दोनों मैं बता देता हूँ, अफ्रीका है ना, अफ्रीका, उसमें से ही गुजरती हैं कर्क रेखा और मकर रेखा, ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर बनवाया था? तो स्वर्ण मंदिर आपको अमृतसर में जो बनाया था गुरु अर्जुन देव ने बनवाया था, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन गाइस जो है इसको डिलीट कर दो, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र का महासचिव कौन चुना गया है? तो ये पुराना पेपर है, उस टाइम की बात थी, तो इसलिए ये नहीं है। बारिश की फुहारों, अगला क्वेश्चन, बारिश की फुहारों के बाद इंद्रधनुष कहाँ दिखाई देता है? तो आपने देखा होगा बारिश की फुहारें गिरी, फिर उसके बाद इंद्रधनुष कहाँ दिखाई देगा? सूर्य के विपरीत दिशा में दिखाई देगा, क्योंकि जब सूर्य इधर से उधर पड़ेगा तभी आपको सात रंग उसमें दिखाई देते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन इजीली इजीली याद रह जाएगा, सूर्य के विपरीत दिशा में हमेशा इंद्रधनुष दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर 35 आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि मंत्रिपरिषद के आकार और सदस्यता के बारे में निर्णय कौन करता है? तो मंत्रिपरिषद के सदस्य आकार और सदस्यता के बारे में निर्णय उनका हेड होता है, कैबिनेट का हेड या मंत्रिपरिषद का या लोकसभा का जो दल का नेता कौन होता है, वो प्रधानमंत्री होता है, और वही इन सब की निर्णय करता है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आप है देख रहे हैं कि अधिकांश मंगोलियाई आक्रांता किसके शासनकाल में आए थे? तो मंगोलियाई जो आक्रांता थे वो आए थे अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, एमएस एक्सेल क्या है? तो एक तरीके से ये देखिए आप, एमएस ऑफिस पैकेज होता है ना, एमएस ऑफिस के पैकेज में क्या होता है, एमएस वर्ड आता है, एमएस एक्सेल आता है, एमएस पावर पॉइंट आता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आती है उसी के अंदर। तो एक तरीके से एमएस ऑफिस होती है पूरी, उसी का एक पार्ट होता है एमएस एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल उसी का एक पार्ट होता है गाइस। ये कंप्यूटर का ही क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पंचायती राज व्यवस्था में पंचायत समिति का गठन किस स्तर पर किया जाता है? तो पंचायत समिति का स्तर का गठन जो किया जाता है ना, ब्लॉक लेवल पे किया जाता है, ये ध्यान रखें आप। और ग्राम पंचायत का गठन किसके स्तर पर किया जाता है? वो ग्राम पंचायत, ग्राम स्तर पर किया जाता है, ठीक है, विलेज लेवल पर। तो ये आप ध्यान रखें। और जिला परिषद का वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, ठीक है। और विधान परिषद का <laughs> स्टेट लेवल पर आप जानते ही हैं। कभी कभार गाइज, कभी कभार क्या होता है कि क्वेश्चन की लैंग्वेज आपको ये लगता है कि यार क्या लैंग्वेज है, तो लैंग्वेज के आधार पर भी आपको जवाब देने होते हैं। जैसे अगला क्वेश्चन 140 नंबर का आपको दिख रहा है कि प्रतिभागिता किसका महत्वपूर्ण तत्व है। प्रतिभागिता का मतलब होता है पार्टिसिपेशन करना, किसी में पार्टिसिपेट करना, उसको कहते हैं प्रतिभागिता। तो ये हमेशा डेमोक्रेसी सिस्टम जहाँ होता है वहाँ का ही होता है। अदरवाइज जो जहाँ पे तानाशाही होती है वहाँ ऐसा कुछ पार्टिसिपेट करने का कोई मौका आपको नहीं मिलता है। तो इस तरीके से डेमोक्रेसी प्रतिभागिता का महत्वपूर्ण तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर जो शिव मंदिर है, जिसकी भीतरी दीवारों में रंगों से मूर्तियां बनाई गई हैं, किसने बनवाया था उसको? तो उसको किसने बनवाया था? कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर को किसने बनवाया था? तो नरसिम्हा वर्मन ने इसको बनवाया था। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि आ, रक्त में कौन सा तत्व नहीं पाया जाता? Element that is not found in blood is, कि रक्त में कौन सा नहीं पाया जाता? तो देखिए क्रोमियम रक्त में होता है, मैग्नीशियम होता है, आपने देखा होगा ना, आयरन भी होता है। ये सारी चीजें आप जब वो लेते हो ना, क्या आरओ सिस्टम लेते हो पानी का पीने का, तब उसमें देखना कभी उसकी डिस्प्ले पैकेज में क्या क्या आएगा, एक एम जी लिखा होगा उसमें, है ना, क्रोमियम का भी उसमें टैग लगा होगा, आयरन का भी उसमें लगा होगा, लेकिन कॉपर का कहीं नहीं लगाएगा, ठीक है। हालांकि कॉपर उसमें होता है कि इसमें कॉपर का है, लेकिन आपके रक्त में, ब्लड में कॉपर नहीं पाया जाता, ठीक है। अगला क्वेश्चन गाइज आप देख रहे हैं कि गोविंद वल्लभ पंत सागर रिजर्वायर कहाँ स्थित है? तो ये जो हमारे दर्शक होंगे उत्तर प्रदेश के, उनको अच्छे से पता होगा कि उनके सोनभद्र में स्थित है, ठीक है। तो याद रखें इसको अपने अपने स्टेट के, तो विशेषकर उनको याद करने की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए, उनको याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन गाइज जो देख रहे हैं ये साइंस से रिलेटेड है। शाक भक्षी जंतुओं में कौन से दांतों की कमी होती है? तो देखिए जो शाक भक्षी होते हैं हर्बीवोरस होते हैं, ठीक है, उनमें होती है इंसीसर की कमी होती है, छेदक की कमी होती है, ठीक है, इंसीसर की कमी होती है किसकी, छेदक की। आप ध्यान रखें, इंग्लिश का वर्ड भी हिंदी का भी वर्ड आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप, निम्नलिखित में से क्या गैर संविदा आय है, नॉन कॉन्ट्रेक्चुअल अर्निंग निम्न में से कौन सा है? तो वो होता है एक तरीके से profit. Profit है वो गैर संविदा आय कहलाती है। नेक्स्ट गाइस जो नेक्स्ट गाइस जो आप क्वेश्चन नंबर 46 जो देख रहे हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, बायोगैस संयंत्र से निकल निकली निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता है? तो ईंधन के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो वो मीथेन है, ठीक है। बायोगैस से निकली जो गैस है वो ईंधन के रूप में उसका प्रयोग किया जाता है, तो वो मीथेन आ जाएगी आपकी। अगला देख रहे हैं आपके निम्न निम्नलिखित में से किस चोल राजा ने गंगई कोंडान की पदवी स्वीकार की थी? तो वो राजा था राजेंद्र प्रथम, राजेंद्र प्रथम। नेक्स्ट गाइस, अगला क्वेश्चन है जो आपका इलेक्ट्रिक फिजिकल साइंस का है, फिजिक्स का है, कि वॉट इंटू सेकंड किसकी यूनिट है? वॉट इंटू सेकंड का मतलब होता है कूलाम, और कूलाम किसकी यूनिट है, ठीक है, तो वो होती है कैपेसिटेंस, संधारिता, उसकी ये यूनिट होती है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे कि कॉकरोच का मल उत्सर्जन अंग क्या होता है? तो कॉकरोच का मल उत्सर्जन अंग होता है मैलपिगी नालिका, मैलपिगी मैलपिगियन नालिका जो होती है वो कॉकरोच का आ, मल उत्सर्जन अंग होता है। लास्ट क्वेश्चन गाइस आज की वीडियो का आप देख रहे हैं कि फुट फुटसल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। अब फुटसल टीम क्या होती है मुझे भी नहीं पता, लेकिन मैंने इसका आंसर देखा है कि छः खिलाड़ी होते हैं। फुटसल टीम का मुझे भी नहीं पता कितना होता है, रट्टा ही मारना है यार, सारी टीमों को थोड़ी ना पता होता है। तो फुटसल की टीम में छः खिलाड़ी होते हैं, वो बढ़ाए तो जाते ही नहीं है, तो इतने ही होते हैं। तो तो गाइज आपको कैसी लगी ये वीडियो, हो सकता है उम्मीद करता हूँ कि आपके ये लिए बहुत काम आए आगे भविष्य में चल के आपके एग्जाम्स के लिए। तो इस तरीके से आप ये वीडियो आपने देखी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरीके से आप हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें और हम भी आपके लिए एक अच्छी से अच्छी वीडियो लाते रहेंगे। अब से आगे हम जो आपको IMA Dehradun और 41 FAD की जो एग्जाम होने जा रही है उसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करने वाले हैं, तैयारी करवाने वाले हैं। और उस तैयारी का जो लेवल होगा थोड़ा बढ़ाया जाएगा, क्योंकि जैसे पिछली बार हमने देखा था, पिछले साल के पेपरों में जो देखा था तो इतना अच्छा स्टैंडर्ड आता नहीं था, तो बहुत लो लेवल आता था, इस वजह से हमने आपको उसी के अकॉर्डिंग कराने की कोशिश करी थी। लेकिन अब की बार जो आपने रिव्यू देखे थे उसका हिसाब से लग रहा है कि पेपर का स्टैंडर्ड थोड़ा आया है, क्योंकि ऑब्वियसली पेपर का स्टैंडर्ड आने का कारण ये भी है कि कॉम्पिटिशन जब धीरे धीरे बढ़ रहा है तो बच्चों को कैसे आ, मतलब आउट किया जाए बाहर कंपटीशन से, तो इस वजह से पेपर का स्टैंडर्ड भी वो रखना शुरू कर दिया है। तो इसलिए पेपर का स्टैंडर्ड है। तब से आगे जो आप वीडियो देखेंगे उनमें हमारा पेपर का स्टैंडर्ड आपको दिखेगा। तो आप ये मत सोचना कि हम बहुत टफ करा रहे हैं, नहीं नहीं, टफ करा रहे हैं वो आपके हित के लिए ही करवाएंगे, क्योंकि इससे आपका स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग आप उस एग्जाम में फिट बैठ पाओ और हमारी जो वीडियो है आपके लिए हेल्प कर पाएँ, इसीलिए हम वीडियो बना रहे हैं। बाकी आपका टाइम वेस्ट करने का हमारा भी कोई मूड नहीं होता है। तो गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसको लाइक करें और आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना इसको ना भूलें। तो thank you so much guys, और अब फिर दोबारा से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सफ़ा खैर, शुभ रात्रि, शुभ संध्या, शुभ दिन, शुभ गुड मॉर्निंग, व्हाटएवर जो भी है आप जब भी देख रहे हैं वो आप ले सकते हैं। मैं क्योंकि मैं तो रात में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको शुभ रात्रि बोल रहा हूँ। Okay, thank you so much guys for watching this video.